नमस्कार दोस्तों, smart fantasy यूट्यूब चैनल की और एक नया वीडियो पर आप सबका दिल से बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे टी टेन का जो सेकेंड मैच खेला जाएगा उस पार्टिकुलर मैच के बारे में। बट उससे पहले हम काल की रिजल्ट पर एक बार नज़र डालते हैं। जैसे कि आप सब देख सकते हो, इस वाला टी टेन मैच में ओनली दो चेंजेस की वजह से मेगा कॉन्टेक्ट मिस हो गया। ओनली यही दो प्लेयर छोड़कर बाकी जितना भी प्लेयर्स है ना, सारे प्लेयर्स ड्रीम टीम का हिस्सा है। आप लोग देख सकते हो डी टी डी टी करके लिखा है, ठीक है। और हमारा कैप्टन एंड वाइस कैप्टन सबसे ज़्यादा पॉइंट दे चुके हैं। मतलब ये दो खिलाड़ी अगर हम लोग चेंजेस करते तो 100% मेगा कॉन्टेक्ट विन करता। इसलिए मैं आप लोगों को सजेशन देता हूं कि आप लोग वीडियो को कंप्लीट वॉच किया करो और उससे आप लोग खुद से दो से तीन चेंजेस किया करो। क्या पता मेरे लक से ज़्यादा आप लोगों का लक बेटर हो और आप लोग खुद अपने ढंग से ग्रैंड लीग विन कर सको, सही कि नहीं। तो क्रिकेट छोड़कर भी मैं दो फुटबॉल मैचेस कवर किया था और दोनों मैचेस से पहले मैं आप लोग बता दिया था कि दोनों मैचेस हाई इन्वेस्टमेंट के लिए है और मैं खुद हाई इन्वेस्टमेंट की थी। इस वाला मैच पे 52 कॉन्टेक्ट ज्वाइन किया, 50 कॉन्टेक्ट विन किया, 56,000 इन्वेस्टमेंट करके 86,000 मैंने प्रॉफिट कमा ली। तो कितना तगड़ा क्लीन स्वीप मैच था आप लोग समझ सकते हो। इस वाला मैच पे 93 कॉन्टेक्ट ज्वाइन की, 73 कॉन्टेक्ट मैंने विन किया, 62,000 मैंने इन्वेस्टमेंट की थी और 1,29,000 का मैंने प्रॉफिट कमाया। प्रॉफिट विनिंग देख लो लगभग 2 लाख। तो कुल मिलाकर दोनों मैचेस की मिलाकर मेरा जो प्रॉफिट रहा ना वो लगभग 2.5 लाख से ज़्यादा रहा है। आप लोग खुद ही कैलकुलेट कर लो, 86,000 एंड 2,30,000 मानकर जा सकती हो। तो लगभग 2 लाख से ज़्यादा, 2.5 लाख के अराउंड मैंने प्रॉफिट कमाया ओनली दो मैचेस से। और अगर आप लोग को आज का इस मैच से ऐसा ही प्रॉफिट करना है तो हमारा इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लो। बट उससे पहले सबसे जरूरी है हमारा Telegram चैनल को ज्वाइन करना, क्योंकि जिस मैच का मैं वीडियो अपलोड नहीं करता हूं, जैसे कि फुटबॉल मैचेस का मैं कोई भी वीडियो अपलोड नहीं किया था, बट टीम में अपना Telegram चैनल पर बिल्कुल फ्री में प्रोवाइड किया था, हाई इन्वेस्टमेंट वाला टीम, ठीक है। रिजल्ट आप लोगों ने देख लिया। तो अगर आपने हमारा Telegram चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो बहुत पीछे हो, बहुत कुछ मिस कर रहे हो और पीछे रह जाओगे। तो आ जाओ हमारा Telegram चैनल पर, मिलकर कमाएंगे, भर भर के पैसा कमाने वाला हम सब मिलकर, ठीक है। तो कुछ नहीं करना है, इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कर लो, उसके बाद चला जाना इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, आपको Telegram चैनल की लिंक मिल जाएगा। बस लिंक पे जैसा आप क्लिक करोगे सीधा आप हमारा Telegram चैनल के अंदर आ जाओगे। नीचे ज्वाइन रिक्वेस्ट का बटन मिलेगा आपको, उसमें क्लिक करो, आप हमारा Telegram पे जुड़ जाओगे एकदम फ्री में, एक भी रुपीस का मैं पैसा नहीं लूंगा, सब कुछ फ्री है यहाँ पर। बस डिस्क्रिप्शन पे जाओ, ज्वाइन कर लो हमारा Telegram चैनल को। तो फिलहाल इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे जो कि टी टेन का आज सेकेंड मैच खेला जाएगा, उस मैच के बारे में, ठीक है। तो इस वीडियो के अंदर हम काफ़ी सारा आप लोगों को इन्फॉर्मेशन देने वाले हैं और Telegram चैनल पर रेडी हो जाना मैच से एक घंटा पहले, ठीक है। तो विनिंग में आप लोगों को दिखा दी, Telegram कैसे ज्वाइन करना है मैं आप लोगों को बता दी। तो अब मैं आप लोगों के सामने डिस्कस करूंगा वेन्यू डिटेल, तो वीडियो को स्किप ना करें, नहीं तो आप लोग भी बाकी दिनों की तरह गारंटी मिस करते रहोगे। सत्तर मैच खेला गया, बैटिंग फर्स्ट ने थर्टी टू मैच जीता है, दो मैच टाई रहा, बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने थर्टी सिक्स मैच जीता है। इसका मतलब यह रहा कि चाहे कोई भी टीम पहले बैटिंग करे या बाद में बैटिंग करे, दोनों टीम्स को इक्वल सपोर्ट मिलेगा। नोट कर लो, देख कर जाओगे तो सब भूल जाओगे, ठीक है। नोट कर लो कि इक्वल सपोर्ट मिलेगा ग्राउंड पे। हाईएस्ट स्कोर, माफ करना, फास्टिंग का जो एवरेज स्कोर है वो दोस्तों 130, और टी टेन मैचेस में जिस ग्राउंड पे 100 प्लस स्कोर बनता है उस ग्राउंड को हम एक हाई स्कोरिंग ग्राउंड बोल सकते हैं। तो ये भी एक हाई स्कोरिंग ग्राउंड है दोस्तों, ठीक है। उसका और एक प्रूफ देख लो, रॉयल रोमाना यहाँ पर 205 ठोक के रखा है, जो कि टी ट्वेंटी मैचेस में भी इतना स्कोर नहीं बनता है, वो स्कोर बन चुके दोस्तों टी टेन मैचेस में। काल का ऐसे कप आप लोगों ने देखा, श्रीलंका को कैसे सिराज ने पटक कर रख दिया। भाई ओडीआई मैचेस में तो इतना स्कोर कभी कभार नहीं बनता है, पर टी टेन मैचेस में अगर 200 प्लस स्कोर जा रहा है तो समझ लो किस लेवल का ग्राउंड है। और जिस ग्राउंड पे हाई स्कोरिंग बनेगा उस ग्राउंड पे हमें ज्यादातर बैट्समैन एंड ऑलराउंडर पे फोकस करना पड़ेगा, ज्यादा बॉलर्स लेने का जरूरत नहीं है। तो हमारा जो कॉम्बिनेशन बनेगा, एक विकेट कीपर पिक कर लो टॉप ऑर्डर की, जो कि ओपनिंग या वन डाउन पे आता है, ठीक है। बैट्समैन दोस्तों आप दो से तीन ले लो, ठीक है। ऑलराउंडर पे दोस्तों आप चार भर लो और बाकी का बॉलर्स भर लो, क्योंकि इनका ऑलराउंडर ही टॉप ऑर्डर का बैट्समैन होता है। आगे जाके मैं सब कुछ बताऊंगा कि कौन सा बैट्समैन, कौन सा विकेट कीपर, कौन सा बॉलर्स, कौन सा ऑलराउंडर हमें पिक करना है। बस आपको क्या करना है, वीडियो को एंड तक कंप्लीट वॉच करना है, ठीक है। तो ग्राउंड इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों को बता दिया, और डीपली मैं आप लोगों को समझाने के लिए लास्ट फोर मैच की डाटा दिखाता हूं। रोमा सीसी ने डेढ़ सौ बनाया था, इसमें 131 बने था, 99 इसमें दोस्तों रोमा ने बनाया था, फिर इसमें 102 बना, इसमें दोस्तों एशियन ने 118 बनाया, इसमें 72 हुआ है, इसमें दोस्तों बंगाल की टीम ने दोस्तों 199 बनाया और इसमें दोस्तों 101। तो आप लोग देख सकते हो कि हर एक मैचेस में 100 प्लस स्कोर बन चुकी है, हर एक मैचेस में, हर एक इनिंग्स में, चाहे कोई भी टीम वन साइडेड हार जाए फिर भी दोस्तों लगभग 100 ठोका है, तो 100 प्लस स्कोर बन रहा है, मतलब हाई स्कोरिंग ग्राउंड है। क्लियर हो गया, दोनों तरफ से मैं आप लोगों को क्लियर कर दी। अब हम चेकआउट करते हैं दोनों टीम्स की लास्ट फाइव मैचेस की डाटा, और इससे आप लोगों को पता चलेगा कि कौन सा टीम स्ट्रांग है, कौन सा टीम से हमें ज्यादा प्लेयर्स लेना है, कौन सा टीम से हमें कैप्टन वाइस कैप्टन ढूंढना है, सब कुछ इसके अंदर छुपा है। ऐसे स्किप करके मत जाओ। रोमा के टीम ने रिसेंटली जो पांच मैचेस खेला, पांचों मैचेस यार वन साइडेड हारा है। अब पांच मैचेस कैसे हारा आप लोग देख लो, ठीक है। इसमें 112 बनाया था, इसमें 61 बनाया था, इसमें 106 बनाया था, इसमें 126 बनाया था, इसमें 93 बनाया था, ठीक है। और सारे मैचेस हारा है, 126 स्कोर बना दिया था फिर भी हार गया।
<laughs> तो समझ लो अगर इस ग्राउंड पे जीतना है तो लगभग 140 प्लस स्कोर बनाना पड़ेगा, तब जाके टीम जीत पाएगा। ओके, अब दूसरा टीम का हालत देख लो। लास्ट के तीन मैच खेला इन्होंने, तीन में से दोस्तों एक मैच जीता, बाकी दो मैच हारा है। अब इनका स्कोर देख लो, 74 है और 35 है दोस्तों और 34 है, ठीक है। इनका जो लाख था आप लोग देख सकते हो, इन्होंने इस वाला मैच पे अच्छा किया, बाकी सब में एकदम कम कम स्कोर किया है। अब आप लोग समझ रहे हो शायद कि इन्होंने एक मैच जीता है और इन्होंने तो पांच का पांच सारे मैच हारा है, तो यही टीम तगड़ा है, इसी समय ज़्यादा प्लेयर्स लेना पड़ेगा। बट नहीं, एक्चुअली अगर हम देखें तो ये वाला टीम जो रोमा का टीम है वो स्ट्रांग है, क्योंकि इन्होंने हर एक मैचेस में 100 तो स्कोर ठोक के रखा और इन्होंने तो पैंतीस सैंतीस में भाई सारा विकेट गवा दिया, इनका तो 100 का कोई सीन नहीं है। तो थोड़ा बहुत दोस्तों यही टीम स्ट्रांग दिख रही है मेरे को, तो इस टीम से हम पिक करेंगे सात खिलाड़ी और इस टीम से हम पिक करेंगे चार खिलाड़ी, कॉम्बिनेशन बनाकर दे दिया, ठीक है। आगे जाके मैं बताऊंगा कि कौन सा कौन सा खिलाड़ी को हमें पिक करना है, तो उसके लिए मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा क्या रहेगी दोनों टीम्स की प्रोबेबली प्लेइंग इलेवन, साथ ही साथ हर एक खिलाड़ी की all over T ten T ten career की स्टेट, बैटिंग एंड बॉलिंग की डाटा। बट इससे पहले मैं आप लोगों को एक छोटा सा जानकारी दे देता हूं आप लोगों का वार्निंग के लिए। मेरे छोड़ के बाकी बहुत सारा ऐसा यूट्यूबर है जो कि टी टेन मैचेस कवर करते हैं, बट काल जो मैं देखा शायद वो आप लोगों को मतलब क्या ही मैं बोलूँ, मतलब काल मैं वीडियोस देख रहा था कि भाई बाकी लोग कैसे वीडियो बनाते हैं, बाकी लोग क्या स्टेट डाल रहे हैं, तब देखा भाई कि कुछ यूट्यूबर जो है जिनका अच्छा खासा व्यूज आता है, टॉप रैंक पे उनका वीडियो आता है, वो लोग गलत इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। तो मैं आप लोगों को इतना ही रिक्वेस्ट करूंगा, इनका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है दोस्तों ई सी एस टी टेन, ठीक है, साथ में आर ओ एम ई करके आप लोग गूगल सर्च कर लो, ऑफिशियल साइट आप लोगों को मिल जाएगा E C S T ten Roma की, ठीक है। वहां पर जाके आप लोग सारा प्लेयर्स का डाटा देख सकते हो। मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि मेरा स्टेट आप लोग वेरीफाई मत करो, बाकी यूट्यूबर का जो रॉन्ग इन्फॉर्मेशन मैंने देखा और जिस खिलाड़ी का कुछ भी डाटा नहीं है उनके बारे में बताया जा रहा है कि ये अच्छा है, इनको कैप्टन बनाओ, इनको ट्रम्प पिक बनाओ, ये मुझे बहुत खराब लगा पर्सनल। इसलिए मैं आप लोगों को सजेशन दूंगा कि उस वेबसाइट पे जाओ, आप खुद जाके एक बार चेकआउट करो। मेरा स्टेट को भी आप लोग वेरीफाइड कर सकते हो, मेरा स्टेट को भी, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। चलो अब हम डिस्कस करते हैं। केविन ने 19 मैचेस खेला, 16 के बारे है, 11 विकेट है। लास्ट दिन हम लोगों ने वाइस कैप्टन बनाया था, अच्छा परफॉर्म किया था। और इस स्टेट के अंदर काल की डाटा मैंने इंक्लूड नहीं की क्योंकि वो डाटा तो ड्रीम पर ही आप लोगों को मिल जाएगा। ओके, तो अच्छा खिलाड़ी दोस्तों, हम इसको पिक करेंगे।
ये गुलाम पंद्रह मैच खेला, पंद्रह के एवरेज एक विकेट लिया, रिसेंटली बॉलिंग नहीं कर रहे तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं रहेगा, ओनली ग्रैंड लीग में ट्राई करना, बट सिलेक्शन 80% से ज़्यादा मिल जाएगा आप लोगों को। आमिर हमजा 19 मैच 20 का एवरेज 14 विकेट, काफ़ी खतरनाक प्लेयर है दोस्तों, इसको भी आप लोग कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। क्लियर हो गया। फिर हम आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट प्लेयर की तरफ, डैन किर्बी, जो कि एक प्रॉपर बैट्समैन है और इनको ना जीरो में आउट होने का आदत है यार। कल भी मैं आप लोग को बताया था कि कुछ नहीं कर पाएगा, जीरो पे ही गया था, आप लोग जाके चेक कर लो। बट अगर आप लोग विजन इलेवन पर खेल रहे हो ना, जहां पर दोस्तों आपको मजबूरी में चार खिलाड़ी लेना ही पड़ेगा, सॉरी तीन बैट्समैन लेना ही पड़ेगा, तो ऐसा एप्लीकेशन पे आप इसको शामिल कर सकते हैं। बिलाल खान फोर्टी थ्री मैच खेला, चौदह के भर थर्टी थ्री विकेट लिया है, बहुत खतरनाक खिलाड़ी है दोस्तों, इंटरनेशनल मैचेस भी टी ट्वेंटी का भी काफ़ी सारा खेला है, ठीक है, तो इनको हमें पिक करना है, साथ में वाइस कैप्टन बनाना। अली गुलाम तीन मैच में जीरो विकेट, सीधा हम इसको ड्रॉप करते हैं। नेक्स्ट आप लोगों को मिल जाएगा जेब, जिन्होंने अठारह मैच खेला, सात के बारे से तीन ही विकेट लिया है और इनका बैटिंग ऑर्डर भी बहुत नीचे है, बॉलिंग भी कभी कभार मिलता है, तो मैं इसको ड्रॉप करता हूँ। विजन इलेवन जैसे प्लेटफॉर्म में आपको मजबूरी में इसको लेना पड़ेगा। फिर इनका भी दोस्तों डाटा कुछ भी नहीं है, ड्रॉप कर दो। कार्तिक की अगर हम बात करें, इनका भी दोस्तों कुछ भी नहीं है, ड्रॉप कर दो। तो यहाँ से तीनों खिलाड़ी के लिए हम ड्रीम के लिए ड्रॉप करते हैं। साफी बाबर, जिन्होंने नौ मैच में आठ विकेट लिया, ठीक ठाक है दोस्तों, टीम में रख लो। मिचेल तेईस मैच में सोलह विकेट लिया, रिसेंटली काफी बढ़िया परफॉर्म कर रहे हैं, टीम में रख लो। एकदम सिंपल है भाई, किसको लो किसको ड्रॉप करे, ठीक है, एकदम सिंपल है, इतना आसानी से कोई आप लोगों को बताएगा ही नहीं, ठीक है। और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दूंगा तो आपका दिमाग हैंग करना लगेगा, ठीक है, आपको भी समझ में नहीं आएगा कि भाई क्या बोल रहा हूँ मैं। दूसरी टीम की तरफ से आप लोग को मिल जाएगा इंदिका सैन, जिन्होंने तेरह मैच खेला, चौदह के बारे दस विकेट लिया दोस्तों, बॉलिंग बैटिंग दोनों कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट पिक रहेगा, इनको भी कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। राजित एक मैच में सत्ताईस रन बनाया, मैं इसको तो भाई ड्रॉप ही करूंगा। राभिडू ग्यारह मैच में छः का एवरेज है दोस्तों, ड्रॉप कर दो, कुछ भी नहीं है। आगे बढ़ते हैं। सुदारा तीन मैच में पांच रन दो विकेट, ठीक है, ठीक ठाक प्लेयर है, आप लोग चाहो तो ट्राई कर सकते हो। थारा का दो मैच में दो विकेट, इस प्लेयर को आप लोग चाहो तो पिक कर सकते हो। आसिरी एक मैच में जीरो विकेट जीरो रन, फिर इसको लेने का क्या मतलब है, ड्रॉप मार दो। नेक्स्ट आप लोगों को मिल जाएगा लाहिरू, एक मैच में एक विकेट दोस्तों, ओनली ग्रैंड लीग में ट्राई करना, ठीक है। नुआन जिन्होंने अभी तक टी ट्वेंटी का कोई मैचेस नहीं खेला। उदय जिन्होंने दो मैच में सात रन बनाया, तो दोस्तों इनको भी हम ड्रॉप करते हैं। नेक्स्ट आप लोगों को मिल जाएगा चेरान, जिन्होंने एक मैच में जीरो विकेट लिया, ड्रॉप करते हैं, इन्होंने भी दोस्तों एक मैच खेला, जीरो विकेट लिया है। तो मैं आप लोगों को पहले ही बताया था, इनका जो टीम है दोस्तों उतना खास नहीं है, दूसरा जो टीम है वही टीम मैच को जीतेगा और उनके साइड से अच्छा अच्छा खिलाड़ी हमें पिक करना है। इनके साइड से दो तीन खिलाड़ी जो कि मैं आप लोगों को बताया। तो ये रहा वेन्यू डिटेल से लेकर हर एक खिलाड़ी के बारे में इंफॉर्मेशन, और मैं आप लोग एक छोटा सा वार्निंग दी, वो भी ध्यान में रखना, ठीक है। अब मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट प्लेयर बता देता हूं, अगर आप लोग ग्रैंड लीग खेलते हो तो। तो ग्रैंड लीग में आपको क्या करना है, यहाँ पर जो चार बैट्समैन है और चार ऑलराउंडर है और चार यहाँ पर जो बॉलर्स है, तो हो गया कितना, चार चार आठ चार बारह। तो टोटल मैच में कितना प्लेयर्स है, ट्वेंटी टू प्लेयर्स है। बट मैं आप लोगों को ऐसा बारह खिलाड़ी सिलेक्ट करके दे दिया, यही खिलाड़ी को रोटेशन करके आप लोगों को ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बनाना पड़ेगा। बाकी जो बचा हुआ दस खिलाड़ी है वो मुझे नहीं लगता कि उतना इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो ये सिलेक्टेड कुछ दोस्तों बारह खिलाड़ी है, इन्हीं खिलाड़ी को आप लोग रोटेट करो और ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन बनाओ, ठीक है। और यहाँ पर जो एक इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर मैंने यहाँ पर दोस्तों नहीं लिखा वो था दोस्तों आमिर हमजा, तो तेरह खिलाड़ी हो गया, ठीक है। आमिर हमजा जिनको आप लोग हर एक टीम में ना कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई करके वाइस कैप्टन रोटेशन करके अपना ग्रैंड लीग कॉम्बिनेशन बनाकर पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है। तो बाकी जो बचा है वो है दोस्तों फैंटेसी टीम, जो कि मैं हमेशा आफ्टर टॉस अपना टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड करता हूं, क्योंकि देखिए टी टेन मैचेस का लाइन अप एंड टॉस की अपडेट एक घंटा पहले आ जाएगा। तो मैं आप लोग इतना ही बोलूंगा कि एक घंटा बहुत होता है भाई दिमाग चलाने के लिए। चाहो तो आप सौ कॉम्बिनेशन बना सकते हो टी टेन मैचेस में, जो कि इंटरनेशनल मैचेस में पॉसिबल नहीं होता है, पंद्रह मिनट रहता है। पंद्रह मिनट आप कितना सोचोगे, कितना कॉम्बिनेशन बनाओगे, ठीक है। तो इसीलिए मैं ज़्यादातर टी टेन में ग्रैंड लीग खेलता हूँ। तो आपने वीडियो देख लिया, आप चला जाओ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे, ज्वाइन कर लो हमारे टेलीग्राम चैनल को, वहीं पर मैं फाइनल अपडेट दूंगा, फाइनल टीम प्रोवाइड करूंगा grand league and small league की। तो टेलीग्राम चैनल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपके लिए ऐड कर रहे हैं, ज्वाइन कर लो जल्दी से जाके। ओके दोस्तों, thank you, best of luck.